नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको लेकर चल रहे हैं एक ऐसे धार्मिक स्थान पर जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जो हैं वो जानते हैं। ये स्थान है माता शोहा जी का, जहां पर खुद माता वैष्णो, माता सरस्वती, माता शोहा, माता काली पांच पिंडी रूप में विराजमान हैं। तो आइए ले चलते हैं आपको इस सफ़र पर। हमने जो रास्ता लिया है वो अखनूर रोड से लिया है। अगर आपको जाना है तो आप जानीपुर साइड से भी जा सकते हैं और इस रोड से भी जा सकते हैं जो हमने अपना लिया है। यहाँ से अगर देखें तो काफ़ी ज़्यादा काम जो है वो चल रहा है, फ्लाईओवर बन रहा है, इसलिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें और डस्ट की भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि ये रास्ता जो है कोट भलवाल आपको लेना है। कोट भलवाल से सीधा जो रास्ता जाता है आगे की तरफ रिंग रोड आता है, उस रिंग रोड से भी सीधा जो रास्ता जाता है उसी रास्ते को आपने पकड़े रहना है। रास्ते में अमगरोटा आता है, उसके बाद रांजन आता है, रांजन के बाद एक जगह आती है जांडियाल, जहां से आपको टर्न करना है। जांडियाल ही वो आखिरी ऐसा पड़ाव है जहां से माता शोहा के जो देवस्थान की ओर रास्ता जो है वो टर्न कर जाता है और फिर आप पहुंच जाते हैं माता शोहा जी के स्थान पर। तो फाइनली हम शोहा माता के दरबार में पहुंच चुके हैं। ये पहली ड्योढ़ी है और इसके आगे एक और ड्योढ़ी आएगी और सामने ही जो है माता शोहा का मंदिर है। चलिए आपको ले चलते हैं, लेकिन इससे पहले बता दूं कि पूरी दूरी अगर जम्मू सिटी से इस जगह की देखी जाए यहाँ तक की तो 30 किलोमीटर है। यहाँ पर आप अपनी जो भी गाड़ी लाते हैं टू व्हीलर फोर व्हीलर वो यहीं पर लगानी पड़ती है और इसके आगे का रास्ता पैदल ही, जो सीढ़ियाँ हैं इसी से तय करना पड़ेगा। सामने ही शोहा माता का मंदिर है, लेकिन मंदिर परिसर दिखाने से पहले मैं आपको कुछ और दिखाना चाहूँगा। वो देखिए सामने त्रिकुटा हिल्स, माता वैष्णो देवी के अगर दरबार की बात की जाए तो सामने ही वो तस्वीरें नज़र आ रही हैं और रास्ता अगर तय करते हैं जो माता वैष्णो देवी का वो भी सामने दिखाई दे रहा है, यानी कि यहीं खड़े खड़े हमें माँ वैष्णो देवी के दरबार के दर्शन भी हो रहे हैं। और एक चीज़ और दिखा दूँ, खूबसूरती देखिए आप यहाँ पर, ये पूरी जगह जो है वो नेचुरल ब्यूटी से भरी हुई है, पेड़ पौधे हैं और जो जगह है माता का मंदिर जो है यहाँ से थोड़ा सा ही डाउन में है, लेकिन आगे पीछे खूबसूरत पहाड़ हैं। आइए वहाँ भी ले चलते हैं, लेकिन खूबसूरती देखिए आप, और वो माता की पहाड़ियाँ भी, माता वैष्णो देवी की वो सामने। जय माता।
मंदिर परिसर वो सामने थोड़ी सी सीढ़ियाँ चढ़ के, और यहाँ पहले मैं आपको दिखा दूँ बावली, जिसे डोगरी में बोली भी कहते हैं। ये देखिए क्लीन वाटर। और अभी भी बहुत सारी जगहों में, खासकर जम्मू प्रोविंस की बात की जाए, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में, गांव की तरफ अगर जाते हैं या कहीं पहाड़ी हिली एरिया में भी जाते हैं, वहाँ पर भी इस तरह की बोली जो है उसका इस्तेमाल जो है घर में पानी यूज़ करने के लिए, पीने के लिए किया जाता है। ये वो वाटर है और यहाँ पर भी है। और ये देखिए ये खूबसूरती, ये परिसर, और वहाँ अभी हमें जाना है।
जै माता दी। मेरा नाम तिलक शर्मा ऐ। एह् जेह्ड़ी जगह ऐ एह् जम्मू दा त्रीह् किलोमीटर उप्पर जंडेयाल कोला रोड आंदा ऐ शुआ माता। अस शुआ माता दे पुजारी बोला ने आं। पंज पिंडियां न इत्थै माता दियां नैचुरली बनी दियां। गुफा ऐ बड़ी बड्डी प्राचीन और बड़ी मानता ऐ इस जगह दी। इत्थै होर ज़्यादा मते ज़्यादा काफ़ी लोक आंदे न और बड़ियां मतलब कि मुरादां मंगियां पांदे न। एह् जेह्ड़ी गुफा अग्गें जंदी ऐ एह् बोलदे वैष्णो देवी जंदी ही, फिर इद्धरा एह् बंद कीती दी ऐ। इत्थै साथ गै इक जेह्ड़ी शिवजी दी पिंडी बी ऐ और चार थान बने दे न उप्पर, कुदरती जल चलदा रौंह्दा ऐ। नवरात्रें बिच बड़ा बड्डा मेला लग्गे दा होंदा इत्थै जगह दे उप्पर। और एह् इस जगह दे बारे बिच मतलब कि बड़ा ज़्यादा घट्ट लोकें गी पता ऐ। इस करियै अस तां करियै सोचा दे भाई मता ज़्यादा शरधालुएं गी पता लग्गै और बड़ी जेह्ड़ी इस जगह दी मानता होऐ।
मतलब कि एह् जेह्ड़ी ऐ थल्लै बौली इक बनी दी ऐ, माता दे चरणें दा उत्थै जल जंदा ऐ। एह् गुफा बी जेह्ड़ी नैचुरली बनी दी ऐ, माता दी बनाई दी ऐ। और पंज पिंडियां इत्थै विराजमान। एह् दर्शन करो, एह् न शुआ माता, वैष्णो माता, महाकाली, महालक्ष्मी, मां सरस्वती। बोलो सच्चे दरबार की जय। जय माता दी।
जय माता दी। तो आज हमने आपको करवाए शोहा माता के दर्शन और पंडित जी से जानकारी भी ली, इस जगह के इतिहास के बारे में भी जाना और उन्होंने बताया। और जब हमने उनसे पूछा कि इस जगह के बारे में पता कैसे चला, तो उन्होंने कहा कि हमारे जो पूर्वज थे, यानी कि उन पंडित जी के जो दादा परदादा थे, उनको रात को माता ने सपने में दर्शन दिए थे और इस जगह के बारे में बताया था। और उसके बाद से ही यहाँ पर जो आसपास के गांव के लोग थे दर्शन करने के लिए आते थे। खूबसूरती बेशुमार है इस जगह की। और गुफा आप देख सकते हैं, जैसे माँ वैष्णो देवी की गुफा है या कहीं और भी आप जाते हैं जहाँ माता के दर्शन होते हैं, वैसी ही नेचुरल गुफा है और अंदर माता के दर्शन आराम से होते हैं। पांच पिंडियाँ हैं माता की, जैसे माँ वैष्णो देवी की तीन पिंडियाँ हैं वो भी यहाँ पर हैं और दो और पिंडियाँ हैं जिनमें शोहा माता भी है। जम्मू सिटी की बात की जाए तो वहाँ से इस जगह की दूरी लगभग तीस किलोमीटर है। आराम से आप यहाँ पर आ सकते हैं। कोई रास्ता भी की भी अगर बात की जाए तो बिल्कुल पक्का रास्ता है, कहीं पर भी कच्चा नहीं है और मंदिर परिसर के बिल्कुल नज़दीक जो है वो आपकी गाड़ी आराम से लग जाएगी। हम इस जगह के बारे में इसलिए भी आपको बताना चाहते थे क्योंकि बहुत कम लोगों को इस जगह के बारे में पता है, शोहा माता के बारे में पता है। क्यों ना और लोगों को बताया जाए और यहाँ पर जो लोग आना चाहते हैं, जो दर्शन करना चाहते हैं माता के, वो ज़रूर आएँ और यहाँ पर पहुँचने के लिए आपको कोई भी किसी भी किस्म की कठिनाई बिल्कुल नहीं होगी। तो ये था शोहा माता के दर्शन आज हमने आपको करवाए। तो ज़रूर बताइएगा कि आज के ये दर्शन आपको कैसे लगे और अगर आप अपनी तरफ से हमें बताना चाहते हैं, कोई एडवाइस देना चाहते हैं तो वो भी आप ज़रूर दीजिए। और किसी और जगह के बारे में आप चाहते हैं कि वो भी जाकर इस तरह की उसकी वीडियो बननी चाहिए, लोगों को लोगों को उसके बारे में पता चलना चाहिए, ना सिर्फ मंदिर या फिर कोई और जगह हो, कोई मोनूमेंट हो, कोई हेरिटेज जगह हो, कोई ऐसी जगह हो जिसको एक्सप्लोर करना चाहिए, बहुत कम लोगों को उसके बारे में पता है, तो ज़रूर मैसेज करिएगा, हम उस जगह पर भी जाएंगे। फ़िलहाल आज इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार, जय माता दी।